हलो फ्रेंड्स मैं नीलम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल स्वाद कड़ाइका में आज हम बनाएंगे चक्री टिक्की जी हाँ इसको खाने के बाद आपको टिक्की और समोसे भी पसंद नहीं आएंगे ये आपकी इतनी फेवरेट हो जाएगी बहुत इजी तरीके से बनाएगे और बच्चे इसको खेल खेल में प समोसे का डोव बनाना है आदा कब तेल डालने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी अजवाएंग अब इसको बीना पानी मिलाए अच्छी तरीके से गुंदेंगे अभी हमने इसमें पानी नहीं मिलाया है पहले आप तेल और आटे को अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए जब यह मिक्स हो जाए तो उसकी कॉंटिटी के अकॉर्डिंग आप थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर दोर तैयार करें थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहेंगे क्योंकि हमें एक टाइट डोर चाहिए नरम नहीं होना चाहिए ये टाइट डो देखिए हमारा तयार हो चुका है लेकिन एक बार में ये दो तयार नहीं होता तो हलका सा तेल पानी का हाथ लगा कर इसको रख देंगे दस मिनट के रेस्ट पर चलिए इतने में हम टिक्की की तयारी कर लेते हैं उसके लिए हमने लिये आधा किलो आलू जो हमने उबाल कर कदू कस कर लिये थे इसमें हमने डालिये लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच एक चम्मच अमचूर पाउडर काला नमक काला नमक सिर्फ आधा चम्मच डालें और बाकी नॉर्मल नमक डालें आधा चम्मच चाट मसाला और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर हमने मुमफली को क्रश कर लिया था था थोड़ा क्रंची टेस्ट आएगा तो बहुत ही टेस्टी लगेगा मुमफली को क्रश करके हमने इसमें डाल लिया अभी इसमें हम डालेंगे बारिक कटा हुआ प्याज बार इकटी हुई हरी मिर्च प्याज, हरी मिर्च और हराधरिया आप यह अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं इसकी कोई quantity नहीं होती कोई कम जाता है, कोई कम खाता है कोई ज्यादा खाता है अगर चाहें तो इसमें प्याज वगेरा को आप स्किप भी कर सकते हैं और इसमें हमने डाला है दो चमच अरा रोट जी हाँ, हमने इसमें दो चमच कॉन फ्लार डाला है अब इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे जो चीज आप हाथों से मैश करके मिक्स कर सकते हैं वो आप किसी चमच या स्पून की सहायता से या मैशर की सहायता से इतनी आसानी से नहीं होती तो मेरा इस्तमाल जादा तर हाथ से ही रहता है अब हतेली पर थोड़ा सा मिक्स होने के बाद तेल लगाएंगे और छोटे छोटे गोले बनाएंगे बहुत इजी तरीके से बन जाते हैं ये और थोड़ा सा दबा के टिकी की शेप दे देंगे सारे इसी तरीके से टिकी शेप के बना लेंगे पहले क्योंकि आप सोचे कि तुरंथ हम तलने लग जाए या तुरंथ हम बनाने लग जाए ऐसा कभी नहीं होता है तो आपको स्टेप बाए स्टेप आप काम करना होता है तो आप सबसे पहले टिक्की तैयार कर लेंगे साथ ही देखिए अब हमारा ये डो अच्छी तरह फूल चुका है थोड़ा सा तेल का हाथ लगाएंगे और इसको फिर गूंद लेंगे एकदम नरम हो जाएगा इस टाइम ये कई चीज होता है कि मैं बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से नहीं करती हूं क्योंकि जब मेरा मन करता है मैं तुरंत आपके लिए वीडियो बनाने लगती हूं खाना बनाने लगती हूं तो कुछ स्पेशल नहीं करती हूं मैं सिर्फ खाना बनाने को इंजोई करती हूं कई बार होता है कि मैं आपको बताते बताते वह दीरे-दीरे काम नहीं कर पाती हूं क्योंकि यह मेरा नॉर्मल तरीका होता है देखे जैसे यह मैंने रोटी बेली है तो मैं आपको दीरे-दीरे बेल यह कोई मोटा कोई वो नहीं बनाना है और अगर गोल शेप आती है तो ठीक है नहीं आती तब भी ठीक है क्योंकि हमने इसकी स्ट्रिप निकालनी है तो यह आप आधे आधे इंच की पट्टियां लेंगी जो कन की उंगली होती है उतनी चोड़ी यह कि अदि अधी हम आ यह बहुत ही बढ़ियाा होता है इस ताइम यह काटने में बहुत ही मज़ा आता है जब आप बनाएंगे तो पूरी चक्री टिक की बनाने में आपको सबसे बढ़िया प्रॉसेस यही लगेगा साइड के निकाल देंगे क्योंकि बहुत छोटे पीस हैं बाकि सारी पटियां उठाकर हम रख लेंगे प्रेंट्स आपने देखा कितने इजी तरीके से मैं आप लोगों को बताती हूँ और इंग्रीडियन्स मैं कुछ ऐसे इस्तमाल नहीं करती हूँ कि जो आपको ढूणने पड़े या कहीं मिले न या आपको सोचना पड़े कि नहीं है तो नहीं बनाते हैं आप ट्राई जरूर करें मेरी कोशिश यही रहती है कि मेरी बनाई हुई चीजे आप ट्राई जरूर करें यह हमने थोड़ा सा मैदा और थोड़ा सा पानी लिया है यह ग्लू का काम करेगा तो आपको अगर मेरा यह इजी तरीका पसंद आता है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मेरी सिम्पल सिम्पल रेसिपी आप तक पहुँच सके और उसके लिए आपको साइड में दिया हुआ बेल आइकन का बटन दबाना पड़ेगा जिससे कि मैं यहाँ रेसिपी डालूंगी और वहाँ आपके पस नौटिफिकेशन पहुच जाएगी यह देखिए पहले इसको हम सेट कर लेंगे एक बार में कुछ नहीं होता है आपको स्टेप बाई स्टेप चलना पड़ता है मैं आपको बार बार यही समझाती हूँ एक बार में कुछ नहीं होता है कई लोग यह सोच कर रहा जाते हैं कि उन्होंने एक ऐसा बनाया था और हमारा इतना नहीं बना तो अगर आप रेगुलर में रखेंगे तो आपके भी इतनी सुन्दर सुन्दर डिजाइन के और इतनी बढ़िया बढ़िया टेस्ट की चीजे बननी शुरू हो जाएंगी और चीज कोई भी बनाई जाए अगर प्यार से बनाई जाए तो टेस्ट उसमें अपने आप आ जाता है यह देखिए पहले हमने एक साइज ले लिया है मैं इसको काटके इस तरीके से इसलिए बता रही हूं क्यूंकि आपको इजी लगे अब यह हम सारी स्टेप खोल लेंगे थोड़ा थोड़ा सा वो जो हमने मैदे वाला गोल बनाया था उसे लगाएंगे और उसके उपर चिपकाते हुए चले जाएंगे मैं आपको दुबारा फिर वही कहूंगी कि आप सारी टिकियां बनाकर एक बढ़ तयार करके रख लें ऐसा नहीं है कि आप बनाये जा रहे हैं और उदर तले जा रहे हैं क्योंकि ना वो तली जाएंगी और ना आप बना पाऊगे तो पहले कच्चा माल तयार कर लें उसके बाद आप कढ़ाई का या तलाई का काम शुरू करें यह हमने तेल गरम कर लिया था अब हम इनने इसको स्लो कर लिया है आज को क्योंकि खस्ता होने के लिए मीडियम या स्लो आज पर ही पकना जरूर है तेज आज पर आप कोई भी खस्ता चीज नहीं बना सकते हो जब आप यह बनाएंगे तो आपको सर्फ यह पता लगेगा कि बनानी है और आपको यह नहीं पता चलेगा कि यह कब क्योंकि यह इतनी टेस्टी लगती है इसको खाने के बाद आपको बजार की चीजे पसंद आनी बहुत ही कम हो जाएंगी और यह जटपट कभी भी बन जाती है कि दोनों साइट से सेख लेंगे देखिए यह खस्ता हो चुकी है और तेल के उबलने से आपको पता चल रहा होगा कि तेल जादा हमने गरम नहीं रखा हुआ है अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आती है तो इससे लाइक करें और शेयर करें और दोस्तों को खिलाएंगे मैं कि उनका क्या स्पॉंस आता है और मुझे जरूर बताएं कि जब आपने बताया तो आपकी टिक की यह करारी हुई आपकी जो साइड की लेयर है वह खस्ता हु